आयुष छिकारा जी और जस विष्ट जी।
राधे राधे महाराज जी।
राधा वल्लभ श्री हरिवंश महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी, कठिन परिश्रम नाम जप के बाद भी असफलता मिल रही है, ऐसा लगता है चीजें हमारे विपरीत जा रही हैं।
कितने नाम जप करते हो, कौन सा भी साधना हो गई तुम्हारी? विपरीत जा रही, किसे विपरीतता कहते हैं? बच्चे हो अभी, विपरीतता किसे? जो तुम चाहो वही हो जाए। इसके लिए तो पहले अपने सर्व पापों का नाश करो। इसके लिए पहले ऐसे तेजस्वी बनो, ऐसे महान बनो कि सृष्टि के चक्र को भी रोकने की सामर्थ्य आ जाए, तब तुम अपने जीवन चक्र का परिवर्तन कर सकते हो। सोचते हो ऐसे <laughs> विनोद नहीं, सहना सीखो। विपरीतता को अनुकूलता में भाव के द्वारा बदल दो। विपरीतता को रोक सको, ऐसी सामर्थ्य। रोक लो रात को, आज तक कोई रोक पाया है? है तो विपरीत, दिन बना रहे कितना बढ़िया लगे। विपरीतताएं प्रकृति का स्वरूप है। कभी सुख आएगा, कभी दुख आएगा, कभी उन्नति आएगी, कभी अवनति आएगी, कभी जय होगी, कभी पराजय होगी। सदा सबकी जय नहीं होती, सदा सबकी पराजय नहीं होती, सदा सबके पास सुखी नहीं रहता, सदा सबके पास दुख नहीं रहता। ये एक क्रम है जो चल रहा है, उस क्रम में हमको समान रहना है। भजन करके ऐसा बल प्राप्त करना है, समान रहना है। भजन का फल है विपरीतता को सह जाना, विपरीतता को मिटाना नहीं। बहुत जन्मों के हमारे पाप जमा हैं, वो हमको विपरीतता दे रहे हैं। जब हम किसी भी के अंडर में होते हैं तब तक तो ठीक है, जब अंडर से बाहर निकलना चाहते हैं, हम उसके कब्जे से बाहर निकलना चाहते हैं, तो आदमी प्रयासरत नहीं होगा कि आपको परास्त कर दे। तो ये माया, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, अभी तक हम इनके गुलाम रहे, जैसा ही कहते रहे वैसा हम करते रहे। अब हम जागे हैं संतों की बात सुनकर, अब हम इनसे निकलना चाहते हैं, तो अब ये विपरीतता तो पैदा ही करेंगे। तो हमको डरना है क्या? नाम का जप कर रहे हैं तो नाम का जप विपरीत थोड़ी होगा। शास्त्र प्रमाणित बात, हरि स्मृति सर्व विपद विमोक्षणम। भगवान का नाम जप स्मरण तो हर विपत्ति से बचाता है। हर विपत्ति हम सह जाएं इतना ऊंचे उठाता है। फिर हम विपत्ति में विक्षेप को क्यों प्राप्त हो रहे हैं? हम ऐसा क्यों सोच रहे हैं कि नाम जप तो हम बहुत कर रहे हैं, बहुत नाम जप कर रहे हैं, ऐसा बच्चा तभी कह सकते हो जब नाम जप बहुत नहीं हो रहा। जब नाम जप बहुत होता है, उन महापुरुषों के मुख से ही निकलता है, अरे हमसे कहाँ भजन होता है, जो भजन चाहिए वो तो हो ही नहीं रहा है। ऐसा अभी बच्चे हो ना, हाँ, इसलिए बहुत भाग्यशाली हो कि आप नाम जप कर रहे हो। थोड़ा सत्संग सुन करके अपनी बुद्धि को ऐसी सामर्थ्यशाली बनाइए कि दुख और विपत्ति तुम्हें परास्त न कर पावे। देखो, बड़े बड़े महापुरुषों को शारीरिक कष्ट में पीड़ित पाया गया। ऊंचे कोटि के जो महापुरुष हैं, जैसे रामकृष्ण परमहंस जी, बड़े बड़े संतों के जीवन चरित्र में, तो अपने लोग कितना भजन कर लेंगे, उनके बराबर तो कर ही नहीं सकते। वो तो अब मान लो माता काली जी से बात करते थे, तो आप आंख मूंद तो अंधकार के सिवा कुछ आएगा ही नहीं, है नहीं? सच्ची बात। वो तो बात करते थे, तो वो तो भगवान थे, क्योंकि भगवान का भजन करके भगवान के स्वरूप में हो गए, तो उनके आगे लगता है भगवान रामकृष्ण परमहंस जी, अर्थात साक्षात भगवान। जो संत भगवान को प्राप्त हो जाते हैं उनके आगे भगवान, जैसे भगवान वशिष्ठ जी, भगवान वशिष्ठ, भगवान नारद जी, क्योंकि भगवत स्वरूप हो गए। तो देखो, इनके जीवन में भी शरीर संबंधी विपरीतताएं की नहीं आई। गले का कैंसर है, लाखों को सत्संग सुना के तार रहे हैं, और गले का कैंसर है कि बोलने के लिए डॉक्टर मना किया, तो वो परास्त थोड़ी हुए। भजन का बल है चुपचाप शांति से सहते हुए भगवान की इच्छा का अनुमोदन करना, क्योंकि वो किसी न किसी भगवान के विधान से आया हुआ है। हमारा कोई पूर्व का है हिसाब किताब, भगवान भुगता रहे। तुम्हारे ऊपर तो ऐसी विपरीतता ही नहीं है। है क्या ऐसी विपरीतता? हाँ, इसलिए अच्छे बच्चे बनो, लड़ना सीखो, दूसरों से नहीं, अपने मन से, आई हुई दुख से, विपत्ति से हारना मत सीखो। फेल हो जाओ कोई बात नहीं। अब हम ये चेक करते हैं कि हमसे कमी कहाँ रह गई।
आप दोनों महाराज जी Football प्लेयर हैं।
हाँ हाँ, हम करेंगे किसी भी विषय में। पहले ही हमने कहा जय पराजय, सुख दुख लाभान, हमसे कमी कहाँ रह गई, हमारे अभ्यास में कोई ना कोई कमी रह गई। अब इस वर्ष हम ऐसा अभ्यास करेंगे कि हम उस पर विजय प्राप्त करेंगे। किसी भी पॉइंट पे हो, हर शब्द का अगर चिंतन करोगे तो दुखी होगे नहीं। कहा सदा कभी जय ही नहीं होती, कहा था मैंने पहले, ये तो बाद में परिचय बता रहे हैं कि आप खिलाड़ी हो। हम सब खिलाड़ी ही हैं, नहीं माया के खेल में सब खेल ही रहे हैं, सब विजय ही प्राप्त करना चाहते हैं। तो कोई तो विजयी होगा ही, पर सदैव वो विजयी नहीं रहेगा, एक जैसी स्थिति नहीं रहती। हमको ये देखना कि हमसे त्रुटि कहाँ हुई, हमारे अभ्यास में त्रुटि हुई है।
हम लोग छोटे से सुख में फूल जाते हैं और छोटे से दुख में हम लोग भूल जाते हैं कि हमारा कर्तव्य क्या है, हमारा लक्ष्य क्या है। रात दिन अगर लक्ष्य में करो तो विश्व चैंपियन बन जाओगे। विश्व के सबसे बड़े धनुर्धर अर्जुन तभी हुए, सब विद्यार्थी सोते थे और रात में चढ़ा के प्रत्यंचा और एकांत में एक दिन द्रोणाचार्य से साए साए की आवाज आ रही थी, जाके देखा तो पसीना गिर रहा है, अभ्यासरत है। तो उनका बेटा, तुम्हारे इस धनुर्विद्या को देखकर मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं, तुम विश्व के सबसे बड़े धनुर्धर हो। अभ्यास, रात दिन अभ्यास। कोई भी बात अगर हम सर्वश्रेष्ठ बनना चाहते, रात दिन अभ्यास। जिन्होंने रात दिन भजन किया वो महापुरुष हो गए। मनोरंजन करने वाला कभी कहीं भी उन्नति प्राप्त नहीं कर पाता है। थोड़ा सा लाभ मिला, हम लोग मनोरंजन में लग जाते हैं, भोग विलासता में लग जाते हैं, उसका आनंद लेने लगते हैं, थोड़ी सी विजय का, थोड़े से सुख का भोग करने लगते हैं। इसलिए फाइनल में पहुंचने के लिए अभ्यास में त्रुटि हो जाती है। अगर हमारी एक मान लो पार्टी है दस की, पंद्रह की, बीस की, अगर वो पूरा बैच अभ्यासरत है, सबसे बड़ी चीज अभ्यास है। अभ्यास में चाहे bhajan marg हो चाहे संसार का मार्ग हो, अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना। हारना किसी को पसंद नहीं है, किसको अच्छा लगता है हारना? तो फिर अभ्यास में प्रमाद क्यों किया? फेल होना अच्छा नहीं लगता तो पास होने के लिए पूरे ग्रंथ को अपनी स्मृति में बसा लो, सारी सामर्थ्य आपके अंदर। पर पढ़ने में मन नहीं लगता, भोग विलासिता, गंदी आदतें, तो स्मृति खत्म हो गई, अब क्या करोगे? तुम्हारे शरीर में अगर brahmacharya है, तुम्हारे शरीर में अगर व्यायाम की स्फूर्ति है और अभ्यास है, तो किसी भी मार्ग में जाओ विजयी ही विजयी रहोगे। हाँ, एक हमने देखा था, पहलवान आए थे, तो वो हर जगह विजय प्राप्त करते थे, तो वहाँ उन्होंने चैलेंज कर दिया कि कोई भी लड़ ले। तो गांव का एक किसान आदमी जो संयम से रहता था, दंड बैठक मारता, ऐसे हाथ जाके मिलाया तो उससे उसने कहा कि तुम किस क्वालिटी के पहलवान हो, कभी तो तुम्हारा नाम सुना नहीं। तो बोले नाम नहीं सुना, पाँच मिनट में हम तुम्हें पटकेंगे। तो उनका हम बिना नामी पहलवान से लड़ते नहीं, हम छोटे मोटे पहलवान नहीं। तो फिर वहां के लोगों ने भी कहा कि तुम्हें लड़ने से मतलब कि नाम से मतलब है। जैसा उसने कहा था पांच मिनट में ऐसे ऊपर उठा के बोरा की तरह धम में से रख दिया।
बाद में उसने एकांत में बुलाया उसको और कहा ऐसा क्या तुम? तो उसने कहा कि रोज मैं अपने व्यायाम को भगवान का भजन समझता हूँ और संयम से रहता हूँ। तुम्हारे शरीर को देख करके हम समझ गए थे कि तुम्हारा शरीर भोग प्रधान है। बोले इसीलिए हमारी हिम्मत आ गई कि हम तुमको पटक देंगे। तो अब जब यश कीर्ति होती है, रुपया मिलता है तो मन मनोरंजन में जाता है। और वो एक गरीब आदमी दंड बैठक मार के संयम से रह के पटक दिया उसको। मतलब आपका अगर जहां विजय प्राप्त किए तो आप फूल गए, और जहां यश हुआ तो हम अपना लक्ष्य भूल गए, इसीलिए फेल हो जाते हैं। अरे तुम भगवान के अविनाशी अंश हो, अभ्यास करो, जो चाहो कर सकते हो। ये शरीर जड़ है, जो चाहो कर सकते हो। अभ्यास में बहुत बड़ी ताकत है। हम फेल तभी होते हैं जब हमारा अभ्यास कमजोर होता है। वो सोने का थोड़ी बना जो विजय लेके गया, उसने हमसे ज्यादा अभ्यास कर लिया। चूक होना अलग बात है, अभ्यास की कमी होना अलग बात। तो ये कि हमें हर जगह विपरीतता मिलती है, हम निराश हो जाएं, उदास हो जाएं, ना अपने स्वभाव में कभी रहा है और ना हम चाहते हैं कि किसी के स्वभाव में रहे। एक बार हारेंगे, दो बार हारेंगे, तीसरी बार हम विजय प्राप्त करेंगे। लेकिन अभ्यास, बहुत बड़ी ताकत अभ्यास में, बहुत बड़ी ताकत है। हाँ, बहुत बड़ी ताकत। जहां हम कमजोर होंगे वहां हमारा मनोरंजन होगा, देख लेना। मन की विलासता हम लोगों में थोड़ी सी विशेष कमी ये आ जाती है कि जहां हम थोड़ा विजय प्राप्त किए वहां फूल जाते हैं, अभ्यास में कमी कर देते हैं, भोगों में लग जाते हैं। नहीं, यदि हमें सर्वश्रेष्ठ बनना है तो हमको अपने संयम में आना है। एक बल्ब में ज्योति लाने के लिए एक वैज्ञानिक बहुत मेहनत और एकाग्रता करता है, प्राणों की बाजी लगा देता है कि अगर ये नहीं हुआ तो न खाऊंगा न पीऊंगा, प्राण त्याग दूंगा, पर इसका अनुभव वो सब सरसब्ज हो जाता है। किसी भी कार्य में चलने के लिए बहुत। अब अपने लोग जैसे परमार्थ पे चले तो ऐसे थोड़ी कि जीते जीत मिलती है, ठोकरें मिली, नाना प्रकार के कष्ट मिले, पर जिद्दी स्वभाव, प्राण चाहे निकल जाए गलत नहीं होने देंगे, प्राण चाहे निकल जाए अब इस मार्ग से नहीं हटेंगे, अब हमें भगवान की प्राप्ति करनी ही करनी है, आगे बढ़ जाओगे वस्तु की प्राप्ति। ये बात हमें लगता है कि हम लोगों का स्वभाव थोड़ा सा ढुलमुल स्वभाव है। हम देखते हैं जहाँ थोड़ी विजय हुई है मार उत्सव मनाए चले जा रहे हैं और उसी में भूल गए, भोगों में लग गए, अभ्यास शिथिल हो गया, परास्त हो गए। पक्का समझ लो तुम जो चाहो कर सकते हो।
इतना आपको अधिकार दिया गया, इतनी आप में शक्ति कि भगवान को अधीन कर सकते हो। पाशुपतास्त्र लेने के लिए जब भगवान शिव के लिए रिझाने के लिए तप कर रहे थे, तो भगवान शिव अस्त्र देने के पहले उनकी परीक्षा ली। किरात वेश में आए, एक सूकर रूप रख करके राक्षस अर्जुन को मारने आ रहा था, तो अर्जुन के नेत्र खुले, तुरंत गांडीव में संधान किया, धनुष में बाण, और जे ही मारा तो एक साथ लगा। भगवान शंकर किरात वेश में, उनका भी बाण, उनका भी बाण। किरात वेशधारी भगवान ने कहा, ए, मेरे लक्ष्य को तूने कैसे भेद दिया? क्योंकि दिव्य अस्त्र देना है तो तुम्हारी सामर्थ्य योग्यता है कि नहीं, ये जानने के लिए। तो उनका नहीं, ये मेरी तरफ आ रहा था इसलिए मेरा लक्ष्य था, मैंने इसे भेद दिया। वार्ता हो तो उन्होंने कहा किरात से अर्जुन ने कि तुम्हें पता नहीं मैं कौन हूं, मैं गांडीव धनुषधारी अर्जुन हूं, और मेरे लक्ष्य को दूसरा कोई वेध करके मेरे से बात करे और जीवित खड़ा रहे, ये तो तू मतलब कृपा मना कि इतनी देर खड़ा रहा, नहीं तो अब तक तेरे को मार डालता। तो उनका बढ़ बढ़ के बातें मत करो, हम जंगली किरात हैं, तुम जैसों से बिल्कुल नहीं डरते, क्योंकि भगवान शंकर थे ना। अब युद्ध शुरू हुआ। अब अर्जुन अपने बाण संधान करते रहे, भगवान शंकर के शरीर में बाण ऐसे जाके विलीन हो जाते कि जैसे गुफा में कोई प्रवेश कर गया हो। अब अर्जुन के होश उड़ गए कि ये किरात कैसा है, ना कोई घाव ना कोई बाण, ऐसे जाते हैं अंतर ध्यान, पूरा तूणीर खाली हो गया। और जबकि अक्षय तूणीर कि चाहे जितने बाण संधान करो तो वो खाली नहीं होगा। तो धनुष की कोट से मारा तो धनुष भी लीन लीन हो गया। तब घूंसों से प्रहार शुरू। भगवान शंकर को हर कोशिश करके परास्त करने की पूरा बल लगाया, पर भगवान शंकर जो किरात रूप में थे उनके प्रहार से अर्जुन के शरीर टूटे नहीं। तो उनका दो दो क्षण, केवल दो क्षण रुक जातो, एक बार मैं अपने आराध्य देव की आराधना कर लूं फिर तेरे को बताऊं, ठीक है। तत्काल उन्होंने रज का लिंग बनाया भगवान शिव का, और दो चार पुष्प उस जंगल से लेके और जे ही ऐसे माला डाली, तो ऐसे देखा तो भगवान किरात के रूप में थे। तो उनका प्रभु आप, तो उनका हाँ मैं ये देखना चाहता था कि तुम मेरे अस्त्र को लेने योग्य हो कि नहीं। तब पाशुपतास्त्र भगवान शिव ने प्रदान किया। मतलब कोई भी पद, कोई भी स्थिति ऐसे खिलवाड़ में नहीं मिल जाती, उसके लिए हमको मेहनत करनी पड़ती है। तो आप इतने उत्साहित होइए, इतना दृढ़ अभ्यास कीजिए तो आप देखिए विजय तो आपको चूम लेगी, चरण चूम लेगी। अविनाशी आप हो, भगवान के अंश हो, जितनी एक बहुत बड़े महात्मा में सामर्थ्य वही तुम में है। कोई ऐसा नहीं है जिसके अंदर भागवतिक सामर्थ्य ना हो। हम लोग अपनी सामर्थ्य को भूले हुए भोगों में रहते हैं बच्चा, छोटे छोटे क्षणिक भोगों में अपनी शक्ति का ह्रास कर दिए तो हम हम हार गए, निराश हो गए। हारना हमें शिक्षा देती है कि हम में कोई त्रुटि है। बिल्कुल नहीं, हारना नहीं, बिल्कुल। पूरे जीवन में हार किसी को पसंद नहीं है, किसी को पसंद नहीं, पर हार क्यों जाते हैं? बस इस बात को अगर ध्यान रखो तो जीत जाओगे। एक बार अगर हमें किसी ने परास्त कर दिया तो अब हमको जी जान की मेहनत करके उसको परास्त करना है। ऐसे ही हम लोग हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ये छोटे मोटे वीर हैं, पूरे त्रिभुवन को जलन, अशांति, इनकी इनकी प्रहार वृत्ति, भगवान का नाम स्मरण करते हुए, सहते हुए फिर धीरे धीरे सब भाग जाते हैं हृदय से, हृदय निर्मल हो जाता है। इसलिए विपरीतता, पराजय, अपमान, ये हमारी उन्नति के लिए आते हैं। अगर इसे नहीं समझ पाए तो निराश होकर जीवन आपका व्यर्थ चला जाएगा। हर अपमान मुझे उठाने के लिए आता है, हर विपरीतता मुझे बलवान बनाने के लिए आती है, हर हार मुझे जीत सिखाने के लिए आती है। आप समझ पा रहे हैं ना? हाँ, नए बच्चे हो, भगवान के अंश हो, अभ्यास में उतर, भोग में नहीं। जो चाहे कर सकता, जो चाहे कर सकता है। हाँ बिल्कुल, नाम जप कर रहे हो ना भगवान का, और brahmacharya पर ध्यान दो। उचित अगर गृहस्थी ब्याह हो जाए तो उचित जो धर्म के अनुसार, नहीं तो संयम में। और brahmacharya, नाम जप और अभ्यास कुछ भी कर सकते हो बच्चा, कुछ भी। मतलब हम जो कह रहे हैं समझो, तुम ब्रह्मा बन सकते हो, तुम देवराज इंद्र बन सकते हो, तुम नारायण बन सकते हो, और फिर सुअर कुत्ता भी बन सकते हो, नाली के कीड़ा भी बन सकते हो, प्रेत बन सकते हो, जो चाहो। इस समय मनुष्य जीवन है, इसलिए ये हार ऐसा नहीं कि हमारे भाग्य में लिखी है, ये हार भाग्य का विषय नहीं है, हमारी चूक का विषय है, हमारे अभ्यास की कमी का विषय है। इस समय हम भाग्य बनाने आए, भाग्य भोगने नहीं आए। थोड़ा प्रारब्ध हमारे दुख सुख का रचना कर सकता है, लेकिन हमें परास्त नहीं। हम नया भाग्य निर्माण करने के लिए आए हैं, मानव हैं हम, कोई पशु पक्षी नहीं कि जो प्रारब्ध है उसे भोग लिया। इसलिए नाम जप को इस विषय में न देखा जाए कि मेरी पराजय क्यों हुई, वो अभ्यास का विषय है। ये नाम जप परमार्थ है, अध्यात्म शक्ति है। और अच्छा, हम जैसे नाम जप कर रहे हैं, भजन कर रहे हैं, अब हमसे कहो उनको इस निशाने पे गोली मारो तो हम नहीं मार पाएंगे, कभी नहीं मार पाएंगे, क्योंकि हमने वो अभ्यास नहीं किया है। हमने ये अभ्यास किया है भजन।
भजन का अभ्यास अध्यात्म शक्ति दे रहा है, लेकिन लौकिक अभ्यास आपके तो football में विजय पाने के लिए नहीं, ये अध्यात्म शक्ति है और वो अभ्यास शक्ति है लौकिक, उसको उस रूप में लाओ। इसका पावर दुख सुख सहने के लिए, हार जीत में समान भाव के लिए और दिव्य तेज प्राप्त करने के लिए, और उसको अभ्यास में इस तरह, ये प्राकृतिक क्रियाएं हैं, इस तरह लाओ कि विजय प्राप्त हो। अरे इसको उससे जोड़ोगे, उसको इससे जोड़ोगे तो इस पे अश्रद्धा हो जाएगी, हो जाएगी नहीं हो जाएगी? यार नाम जप से तुम जीते नहीं। अब आप नाम जप करो, आप सोचो अंग्रेजी से बोल ले तो आप थोड़ी बोल पाओगे, उसके लिए ए बी सी डी पढ़नी पड़ेगी, उसके लिए आपको अंग्रेजी पढ़ाने वाले टीचर से जुड़ना पड़ेगा, सबको समझना पड़ेगा, फिर आप बोल पाओगे। अपने अब भजन बल से आप कहो कि हम ये लौकिक तो पारमार्थिक ज्ञान और लौकिक अभ्यास, तब इस संसार पर विजय प्राप्त की जाती है। तो इसलिए बच्चा इसमें निराश नहीं होना। आप समझ पा रहे? हाँ जी
महाराज जी जब जब से आपका स्मरण किया, जब से आपका नाम सुना, आपको सुन रहे हैं
हे राधे।
जी,
महाराज जी, बहुत बदलाव आया महाराज जी।
हाँ बच्चा,
सोचने की अब जो हम पहले करते थे, खाते थे महाराज जी, वो सब बदलाव आ चुके हैं महाराज जी आपके बस सुनने से। अब आप
हाँ भगवान कृपा करे आप अपने लक्ष्य पे आगे बढ़े, स्वस्थ रहें और अच्छे बने।
महाराज जी कभी बहुत बुरा लगता है कि जब सामने वाला मांस वांस खाता तो अपने को बहुत बोलने में बुरा बुरा लगता महाराज जी।
नहीं, अपने को नहीं लगना चाहिए बुरा, अपने को सुधार करना है। और संसार जो जैसा चल रहा है, अगर आपका कोई दोस्त है, मान लो आपके दोस्त हैं, ये गलत करना, तो हम अपने दोस्ती के अधिकार के अनुसार कह सकते हैं इनसे, पर हम बुरा इनसे भी नहीं मांगने मांगने कि ये हम बुरा नहीं मानेंगे। हमारे मित्र हैं, हम इनको कहेंगे कि ये बुरा कार्य है, वैसे आप ना करते तो अच्छा है, पर जिनसे हमारा कोई अधिकार ही नहीं है, तो हम अगर उनके दोष दर्शन करेंगे तो हम गिर जाएंगे, हमारे पुण्य नष्ट हो जाएंगे, हमारा सतमार्ग रुक जाएगा। समझना है। जैसे हम देख रहे हैं कि आदमी बहुत बुरा कर रहा है, उसका स्वभाव है, वो माया से प्रेरित होकर कर रहा है, अपने निकल गए। अब वो हमारा मित्र है तो हम अपनी तरफ से मित्रता के अधिकार में कहने का अधिकार रखते हैं, भाई यार तू दोस्त है, ये जो पीने जा रहा है, जो खाने जा रहा है, इससे तेरी बुद्धि भ्रष्ट हो जाएगी, तेरा मार्ग ठीक नहीं है। अगर हमारा उससे कोई संबंध नहीं तो हमारा कहने का अधिकार व्यर्थ चला जाएगा। अब आप कहोगे किसी को या आप बुरा मानोगे तो आपको दुख पहुंचेगा, आपका हृदय क्षोभ को प्राप्त हो। अपने को क्या है कि सतमार्ग की बात बता दी, आप हमें गाली दो चाहे आप अपमानित करो, हमारा कार्य हो गया, हम चल। लेकिन आप संसार के मार्ग में हैं, आप दुखी हो जाएंगे कि यार हमने तो इसको अच्छी बात कही और वो ऐसे मान लो गाली दे के बात कर दे आपसे।
महाराज जी।
होता है।
होता है ना आपका उपहास, तो आप ऐसा मत करो, क्योंकि सामर्थ्य के अनुसार होता है ना। आप अपने को देखो और आपका मित्रवत जिससे अधिकार है आप उससे कह सकते हो कि भाई ये गलत है, फिर भी उस पर जोर नहीं दे देते, हम धीरे से अपने को हटा लेते हैं। जहां कुमार्गगामी प्रवृत्तियों वाला कोई हो तो हम धीरे से हटाते हैं, ना अपने हृदय को जलने देना है, ना झगड़ा करना है। तो यही चतुरता होगी संत समागम की। हमें को, हाँ, अपने को सुधार, और जब हम अपने को सुधार लेंगे ना तो सच्ची हजारों का सुधार हमारे आचरण से, हमारी वाणी से, हमारे संग से हो जाएगा। हम अपने को इतना पहले बलवान बनाएं कि हमारा कोई भी आचरण दूसरे के ऊपर चढ़ बैठे और उसकी गंदगी दूर कर दे। सत आचरण में बहुत बड़ी सामर्थ्य होती है, ठीक है ना।